नमस्कार, Vindhya टाइम्स में आपका स्वागत है। Madhya Pradesh में जूनियर डॉक्टर्स एसोसिएशन और सरकार के बीच ठन गई है। एक तरफ जहां हड़ताल पर गए जूनियर डॉक्टर पीछे हटने के मूड में नहीं है, तो वहीं सरकार ने भी साफ कर दिया है कि कोरोना महामारी के वक्त जूनियर डॉक्टर्स का इस तरह काम बंद करना सही नहीं है। Madhya Pradesh हाईकोर्ट द्वारा जूनियर डॉक्टरों की हड़ताल को अवैध घोषित करने के बाद सामूहिक इस्तीफा दे दिया गया था, परंतु अब उनके सामने एक नया संकट आ गया है। इस्तीफा देने वाले डॉक्टरों को Madhya Pradesh चिकित्सा शिक्षा प्रवेश नियम के तहत 10 से लेकर 30 लाख तक रुपए जमा करने होंगे। चिकित्सा शिक्षा आयुक्त निशांत वरवड़े ने बताया कि स्नातक एवं स्नातकोत्तर पाठ्यक्रम में नीट से चयनित विद्यार्थियों को चिकित्सा एवं दंत चिकित्सा महाविद्यालयों में मेरिट के आधार पर प्रवेश के लिए शासन द्वारा Madhya Pradesh चिकित्सा शिक्षा प्रवेश नियम 2018 एवं संशोधन 19 जून 2019 के अनुसार पाठ्यक्रम संचालित किए जाते हैं। आयुक्त वरवड़े ने बताया कि उप-, उपरोक्त नियम की कंडिका पंद्रह एक ख के अनुसार निर्धारित समय सीमा के बाद अभ्यर्थी के द्वारा त्यागपत्र दिए जाने की दशा में उस पर सीट छोड़ने संबंधी बंध पत्र यानी बॉन्ड की शर्तें लागू होंगी। आयुक्त वरवड़े ने बताया कि उपरोक्त नियम वर्ष 2018 से प्रवेशित सभी विद्यार्थियों पर प्रभावशील है। किसी भी अध्ययनरत स्नातकोत्तर विद्यार्थी द्वारा किसी भी कारण से सीट छोड़ने की दशा में उपरोक्त बंध पत्र यानी बॉन्ड अनुरूप राशि 10 से 30 लाख रुपए संबंधी स्वशासी महाविद्यालय के खाते में जमा करना अनिवार्य होगी। 3 जून को प्रदेश के करीब 3000 जूनियर डॉक्टर्स ने सामूहिक इस्तीफा दिया है। अब इन सभी डॉक्टरों को बॉन्ड के तहत 10 से 30 लाख रुपए भरने को कहा गया है। प्रदेश भर में जूनियर डॉक्टर्स की मांग तेज होती जा रही है। सरकार के एक्शन के बाद भी जूडा अपनी मांगों पर अड़े हुए हैं। इन सब के बीच सवाल, अ, है और यह जानना भी जरूरी है कि आखिर जूनियर डॉक्टरों की क्या मांगे हैं और उन मांगों पर सरकार का क्या तर्क है। क्या वाकई में जूनियर डॉक्टर्स की मांगे जायज हैं? आइए आपको बताते हैं कि क्या है जूनियर डॉक्टर्स की मांगे और उन पर क्या है सरकार का पक्ष। जूडा की पहली मांग है स्टाइपेंड में 24% बढ़ोतरी। सरकार का इस पर तर्क है कि सरकार द्वारा अन्य विभागों की तरह सीपीआई के अनुसार जूनियर डॉक्टर्स के स्टाइपेंड में 17% की वृद्धि मान्य की गई है। जूनियर डॉक्टर्स की 24% की स्टाइपेंड में वृद्धि की मांग अनुचित है। कोविड ड्यूटी करने के कारण अतिरिक्त पारितोषिक व वजीफे की मांग युद्ध के समय युद्धरत सैनिकों द्वारा वित्तीय मांग किए जाने जैसा है। जूडा की दूसरी मांग है हर साल वार्षिक 6% की बढ़ोतरी भी बेसिक स्टाइपेंड पर दी जाए। सरकार का इस पर तर्क है कि प्राइस इंडेक्स के तहत बढ़ोतरी दी जाएगी, जैसा शासन के अन्य विभाग के लिए होता है। जूडा की तीसरी मांग, पीजी करने के बाद एक साल के ग्रामीण बॉन्ड को कोविड ड्यूटी के बदले हटाने के लिए एक कमेटी बनाई जाए जो इस पर विचार करके अपना फैसला जल्द से जल्द सुनाए। इस पर सरकार का तर्क है कि इस मांग पर यदि शासन सहमत होता है तो ग्रामीण अंचल के गरीब व्यक्तियों को बेहतर चिकित्सा सेवा से वंचित होना पड़ेगा। जूडा की चौथी मांग यह है कि कोविड ड्यूटी में काम कर रहे जूनियर डॉक्टरों को 10 नंबर का एक गजटेड सर्टिफिकेट मिले, जो आगे उनको सरकारी नौकरी में फायदा देगा। इस पर सरकार का कहना है कि भारत सरकार द्वारा जारी गाइडलाइंस के अनुसार अल्पावधि के कोविड कार्य करने हेतु व्यक्तियों को आकर्षित करने के लिए दिशा निर्देश दिए गए थे। कोविड अथवा अन्य महामारी में सेवाएं दिया जाना किसी भी शासकीय चिकित्सकीय का मूल कर्तव्य है, जिसके लिए अतिरिक्त पारितोषिक और वजीफे की मांग किया जाना उचित नहीं होगा। अपने मूल कार्यों के एवज में यदि सभी विभाग अतिरिक्त सुविधा की मांग करे तो शासन कार्य कैसे कर पाएगा। अन्य विभाग जो कोविड में अति आवश्यक सेवाओं में आते हैं, उनमें किसी भी कर्मचारी या अधिकारी को किसी भी प्रकार का लाभ नहीं दिया जा रहा है। जूडा की पांचवी मांग यह है कि कोविड में काम कर रहे सभी जूनियर डॉक्टर्स और उनके परिवार के लिए अस्पताल में अलग से एक एरिया और बेड रिजर्व किया जाए और उनके उपचार को प्राथमिकता दी जाए, उनका सारा इलाज फ्री ऑफ कॉस्ट कराया जाए। इस पर सरकार का कहना है कि चिकित्सकों के लिए 10% कोविड बिस्तर आरक्षित किए जाने का पत्र जारी किया जा चुका है, लेकिन उनके परिजनों को आम नागरिकों की तरह ही सुविधा उपलब्ध होगी। जूडा की छठवीं और आखिरी मांग यह है कि जितने जूनियर डॉक्टर्स कोविड ड्यूटी में कार्यरत हैं, उनका अधिक कार्यभार देखते हुए उन्हें उचित सुरक्षा मुहैया कराई जाए। सरकार का इस पर तर्क है कि सभी चिकित्सा महाविद्यालयों के स्वशासी समिति के अध्यक्ष संभागायुक्त होते हैं, जिनके तहत संभाग में सुरक्षा एवं कानून व्यवस्था संचालित होती है। समस्त चिकित्सा महाविद्यालयों में सुरक्षा की दृष्टि से पुलिस चौकी स्थापित करने का निर्देश जारी किया जा चुका है। तो आपने जाना कि जूनियर डॉक्टर्स की छह मांगे क्या हैं और सरकार का उस पर क्या तर्क है। अभी भी जूनियर डॉक्टर हड़ताल पर हैं। कई चीजें इसी के कारण प्रभावित हो रही हैं, मरीज भी प्रभावित हो रहे हैं। इस बीच जूनियर डॉक्टर सुप्रीम कोर्ट जाने की भी बात कह रहे हैं। देखना होगा कि इस मामले पर क्या नया मोड़ आता है। सरकार जूनियर डॉक्टर्स की मांगों के आगे झुकती है या फिर जूनियर डॉक्टर्स को अपनी हड़ताल बंद करनी पड़ेगी, और अगर नहीं तो कब तक यह हड़ताल जारी रहेगी।